Hello friends, good morning, welcome back to my channel unique gardening. और फ्रेंड्स देखिए, ये वही कंपोस्ट है जो मैंने आपको बनाना बताई थी और वही video पे बहुत ज़्यादा मुझे व्यूज़ मिले, मुझे बाईस हज़ार के करीब व्यूज़ मिले। आप लोगों को बहुत पसंद आई वो video. तो फ्रेंड्स ये वही कम्पोस्ट है जिसे हमने बनाया था और अब ये बनकर तैयार है। तो तकरीबन फ्रेंड्स ये मेरी जो गार्डन है उसमें 15 से 20 किलो के ज़्यादा ही बनी है फ्रेंड्स देखिए, और ये बनकर तैयार है। अब आप इसे अपने गार्डन में इजीली दे सकते हैं और अपनी जो गार्डन की आप प्लांट को रिपोर्ट करते हैं उसमें भी इसकी सॉइल में भी मिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप भी अपने गार्डन में बना सकते हैं और ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम इसे यूज़ कर सकते हैं। धीरे धीरे जैसे ये पुरानी होती जाएगी वैसे ही ये और भी अच्छी होती जाएगी, आपके प्लांट की ग्रोथ में बहुत अच्छे से काम आएगी और ये बहुत यूजफुल खाद बनी है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी अपने गार्डन में बना सकते हैं। और मेरे बहुत सारे व्यूवर्स का मुझे मैसेज भी आए थे कि आप बहुत लंबी video बनाते हैं तो थोड़ी छोटी सी video बनाया करिए। तो उसके बाद से मैंने कोशिश की है फ्रेंड्स कि मैं छोटी video बनाऊं और आपको ज़्यादा से ज़्यादा उस छोटी सी video में जानकारी देने की कोशिश करूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप बना लीजिए। उसके बाद में आप चाहे तो इसे बारीक बारीक सा, बहुत ही बारीक सा कर लीजिए, चाहे तो छलनी से छान लीजिए, क्योंकि अभी ये गीली है फ्रेंड्स तो ये हमेशा ही गीली रहेगी। बस आप इसको शेडी एरिया में रखिए और पूरा पैक करके रखिए फ्रेंड्स, तो ये हमेशा इसी तरीके से गीली रहेगी और आप इसको बहुत ही बारीक कर सकते हैं ताकि आपको प्लांट में देने में, सॉइल मिक्स में मिलाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। और जिन लोगों ने मेरी video नहीं देखी है उन्हें आज मैं फिर शॉर्ट तरीके से फिर से बता देती हूँ कि मैंने किस तरीके से इसे बनाया था। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने गोबर के उपले लिए थे, इसे तीन से चार दिन के लिए पानी में पूरी तरह से भिगा कर शेडी एरिया में रख दिया था। और उसके बाद में फ्रेंड्स मैंने इसे इस तरीके से बारीक बारीक सा कर लिया है। बहुत ही बारीक करना है, आप जितना बारीक करेंगे आपको बाद में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि जब ये बन जाएगी तो हमें गार्डन में जो प्लांट है उनको देने में, सॉइल मिक्स में मिलाने में काफ़ी आसानी होगी। तो इसके बाद में फ्रेंड्स हमने मिलाया था दही और मट्ठा, जो आप घर में आसानी से मिल सकता है, आप उसे मिला सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने मिलाया था और आपके पास में जितना हो आप वो उसके हिसाब से डाल सकते हैं। और फिर मैंने मिलाया था थोड़ा सा गुड़। तो इस तरीके से मैंने गुड़ को पानी में पहले ही भिगा के रख लिया था और इस तरीके से हमने इसको डाल दिया था। और उसके बाद में फ्रेंड्स हमने इस तरीके से इसको मिक्स कर दिया था और बहुत ही इजी तरीके से ये फ्रेंड्स बन जाता है। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा फंगिसाइड या नीम की खली भी मिला सकते हैं, तो ये बहुत ही और भी अच्छा बनकर तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। और इसे आपको कम से कम 40 दिन के लिए एक बोरी में या फिर इसी तरीके के टब में अच्छे से इसको ढक कर रखना है और 40 दिन के लिए। तो फ्रेंड्स इसमें थोड़े टाइम बाद फफूंद भी आ जाएगी, आप ढक कर रखेंगे तो उसके बाद में आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आप इसे हर तीन दिन में खोलेंगे और फिर इस तरीके से इसे चला देंगे, मिला देंगे, तो आपकी 40 दिन में जो कम्पोस्ट है, काउ डंग कम्पोस्ट, वो बनकर तैयार हो जाएगी। और फिर इस तरीके से आप अपने जो प्लांट है उनके अंदर इसको यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी video और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे video को इतना लाइक किया, मुझे इतना सपोर्ट किया। Thank you very much friends. तो मिलते हैं फिर फ्रेंड्स किसी नई video में किसी नई प्लांट की जानकारी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.